राजा आर्थर की ताजपोशी के तुरंत बाद वह बुद्धिमान बूढ़े जादूगर मलिन के साथ देश भर में यात्रा कर रहा था। तभी उनकी मुलाकात एक शूरवीर से हुई जिसने आर्थर को युद्ध के लिए चुनौती दी। दोनों लड़े और आखिरकार नाइट ने आर्थर को गंभीर रूप से घायल कर दिया। अंत में राजा विजयी हुआ, लेकिन उसका इतना खून बह चुका था कि वह आगे नहीं जा सका। मलिन उसे एक अच्छे साधु के पास ले गई जिसने तीन दिन में उसका घाव ठीक कर दिया। तब राजा मलिन के साथ चला गया और जब वे धीरे धीरे चल रहे थे तो उसने कहा, मैंने जो खून खोया है उसके कारण मैं अभी भी कमजोर हूँ और मेरी तलवार टूट गई है। डरो मत, मलिन ने कहा, तुम्हें फिर खून नहीं खोना पड़ेगा और तुम्हारे पास एक अच्छी तलवार होगी। मेरे साथ विश्वासपूर्वक चलो। वे तब तक चुपचाप चलते रहे जब तक कि वे एक झील के पास नहीं पहुंचे, बड़ी और शांत और मोती के समान रंग में सुंदर। जब आर्थर इसकी सुंदरता को देख रहा था तो उसे अचानक तीन लंबी महिलाओं का ध्यान आया जिनके गोरे प्यारे चेहरे थे जो किनारे पर खड़ी थीं। कौन है वे? राजा ने पूछा। मलिन ने उत्तर दिया, तीन रानियां जो आपकी सबसे बड़ी ज़रूरत में आपकी मदद करेंगी। अब फिर से झील की ओर देखो। आर्थर ने अपनी आंखें झील की ओर घुमाई और देखा कि दूर पर हल्की सी धुंध छाई हुई थी। इसके माध्यम से एक महिला की आकृति पानी की सतह पर चमकती हुई दिखाई दी। ऐसा प्रतीत हुआ कि उसका वस्त्र लहरों से बना था जो उसके शरीर से बहती हुई आकृतियों में बह रहा था। उसका सिर और कंधे इंद्रधनुष के रंगों से रंगे फोम में लिपटे हुए लग रहे थे और उसकी बाहें पानी के बुलबुले से आने वाली चमक से चमक रही थीं। वह इतनी अद्भुत थी कि आर्थर कुछ देर तक उसे देखता रहा और फिर धीरे से पूछा, वह कौन है? आर्थर और झील की महिला। आर्थर और Excalibur, वह झील की महिला है, मलिन ने कहा। वह बीच में एक चट्टान में रहती है। झील का देखो, वह हमारी ओर आ रही है। देखो पानी में उसके पार क्या है। आर्थर ने देखा और पानी की सतह से ऊपर शुद्ध सफ़ेद कपड़े पहने एक हाथ को ऊपर उठते देखा। इस हाथ में एक विशाल क्रॉस हिल्टेड तलवार थी जो इतनी शानदार थी कि आर्थर की आंखें चौंधिया गईं। जब झील की महिला करीब आई तो उसने कहा, डैमसेल, वह कौन सी तलवार है? काश यह मेरी होती, क्योंकि मेरे पास कुछ भी नहीं है। महिला ने मुस्कुराते हुए कहा, उस ओर नाव में जाओ, तलवार की ओर बढ़ो और इसे म्यान सहित ले जाओ। इसलिए आर्थर एक छोटी सी नाव में घुस गया जो किनारे से बंधी हुई थी और तलवार की ओर निकल गया। जैसे ही उसने म्यान और गहनों से जगमगाती हुई म्यान ली, हाथ और बांह पानी में गायब हो गए। और जब आर्थर ने चारों ओर देखा तो तीन रानियां और झील की महिला भी चली गईं। आर्थर अभी भी उस पर टकटकी लगाए हुए था। तलवार पंक्तिबद्ध होकर किनारे पर आई। मलिन ने उससे कहा, मेरे प्रभु आर्थर, आपको कौन अधिक प्रसन्न करता है, तलवार या म्यान? सच में तलवार, राजा ने उत्तर दिया। मैं आपको आश्वस्त करता हूँ, मलिन ने गंभीर रूप से मुस्कुराते हुए कहा कि म्यान तलवार के दस के बराबर है। जब तक यह आपके पास है, आप कभी भी खून नहीं खोएंगे, चाहे आप कितने भी गंभीर रूप से घायल क्यों न हों।
इसलिए सुनिश्चित करें कि आप इसकी अच्छी तरह से रक्षा करें। राजा, जो तलवार को देख रहा था, ने आह भरी। तलवार पर कुछ लिखा है, उसने कहा। सच है मेरे प्रभु, दुनिया की सबसे पुरानी भाषा में लिखा है। मुझे एक तरफ ले जाओ, आर्थर ने कहा, और मुझे दूसरी तरफ फेंक दो। मुझे तलवार लेने में खुशी है, लेकिन इसे फेंकने के बारे में सोचकर मुझे दुख होता है। मलिन का चेहरा भी उदास हो गया। वह इतना बुद्धिमान था कि वह जानता था कि भविष्य में क्या होने वाला है, और वह अच्छी तरह से जानता था कि जब तलवार फेंकने का समय आएगा तो अच्छे राजा आर्थर पर बहुत बुरा असर पड़ेगा। लेकिन वह जानता था कि समय अभी बहुत दूर था, इसलिए उसने कहा, तुमने तलवार ले ली है, अब इसका उपयोग पूरे देश में न्याय और अधिकार स्थापित करने के लिए करो। इसे तब तक फेंकने के बारे में मत सोचो जब तक तुम्हें ऐसा न करना पड़े। अपने हाथ में अच्छी तलवार की ताकत महसूस करते ही आर्थर फिर से खुश हो गया और दोनों खुशी खुशी देश भर में आगे बढ़ गए।